भारत में काम कर रही फ्रांसीसी पत्रकार Vanessa Dougnac ने शुक्रवार शाम कहा कि उन्हें दुख के साथ भारत छोड़ना पड़ रहा है। नमस्कार, मैं दिति फौजदार, आप देख रहे हैं हमारे साथ the Nagari media. Indian Express में छपी एक खबर के अनुसार एक बयान जारी कर वेनेसा ने कहा कि आज मैं भारत छोड़ रही हूँ, वो देश जहां मैं 25 साल पहले एक स्टूडेंट के रूप में आई थी और जहां बीते 23 सालों से पत्रकार के तौर पर काम कर रही हूँ। मैंने यहाँ शादी की, अपने बेटे को पाला पोसा, मैं इसे अपना घर कहती हूँ। भारत सरकार मुझे देश छोड़ने के लिए मजबूर कर रही है। भारत सरकार ने कथित रूप से दुर्भावनापूर्ण रिपोर्टिंग की वजह से वेनेसा को OCI दर्जा रद्द करने की बात कही थी। France ने पिछले महीने फ्रांसीसी राष्ट्रपति EmanuelMacron की भारत यात्रा के दौरान सरकार के साथ इस मुद्दे को उठाया था। 25 साल पहले भारत आई पत्रकार ने एक बयान में यह स्पष्ट कर दिया कि उन्हें देश छोड़ने के लिए मजबूर किया जा रहा है। वेनेसा ने एक भारतीय नागरिक से शादी की थी, इसके बाद वे भारत में रह रही थी। वेनेसा ने कहा कि यह स्पष्ट हो गया कि भारत में रहकर अपना करियर नहीं बना सकती। उन्होंने कहा कि इसे OCI समुदाय के असंतोष को रोकने के लिए भारत सरकार के व्यापक प्रयास के हिस्से के रूप में देखती हूँ। सितंबर 2022 में भारत सरकार ने वेनेसा की पत्रकारिता परमिट रद्द कर दिया था। 18 जनवरी 2024 को गृह मंत्रालय ने वेनेसा को एक नोटिस जारी किया था। नोटिस में आरोप लगाया गया था कि वे बिना परमिट के देश में जर्नलिस्टिक गतिविधियां कर रही हैं। साथ ही उनके काम को भारत के प्रति दुर्भावना से भरा हुआ और 22 नेगेटिव परसेप्शन बनाने वाला बताया गया था। सरकार की तरह से वेनेसा को जवाब देने के लिए 2 फरवरी का समय दिया गया था। एक भारतीय नागरिक से जीवन साथी के रूप में वेनेसा के पास परमानेंट रेजिडेंस का दर्जा था। इससे भारत की विदेशी नागरिकता OCI के वीजा के रूप में देखा जाता है। मार्च 2021 में भारतीय नियमों के तहत ये अनिवार्य कर दिया गया था कि OCI वीजा धारकों को भारत से पत्रकार के रूप में काम करने के लिए परमिट पर्याप्त करना होगा। इसके साथ ही उन्होंने कहा कि इन आरोपों के खिलाफ लड़ रही हूँ, लेकिन मैं नतीजा आने तक इंतजार नहीं कर सकती। आज के लिए बस इतना ही। ऐसे ही न्यूज अपडेट्स के लिए बने रहिए हमारे चैनल the Nagari media के साथ। धन्यवाद।